हाँ तो साथियों, क्या हाल है? आप सबको राम-राम, सलाम, हैलो और सत श्री अकाल। मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं मेरा, बल्कि यूं कहें कि हम सबका अपना यूट्यूब चैनल। साथियों, आप फेसबुक पर तो मेरे लेख पढ़ते ही हैं। कुछ दिन पहले मैंने सोचा कि यूट्यूब चैनल पर भी वीडियो पोस्ट किए जाएं, ख़ासतौर से स्टूडेंट्स के लिए। तो यहाँ मैं आपको हिंदी, अंग्रेज़ी, उर्दू और संस्कृत के शब्दों के बारे में बताऊंगा। बताऊंगा क्या, बल्कि यह समझें कि मैं भी आपके साथ सीखूंगा। तो शुरू करें। साथियों, आज का वीडियो है अंग्रेज़ी पर। मैं आपको तीन शब्द बताऊंगा जिन्हें आप एक बार याद कर लेंगे तो कभी नहीं भूलेंगे। आप चाहें तो इन्हें लिख भी सकते हैं। हमारा पहला शब्द है टैबलो। टैबलो, इसकी स्पेलिंग है T A B L E A U, tableau. फिर बताता हूँ, T A B L E A U, tableau. इसका अर्थ होता है झांकी। झांकी। साथियों, आपको याद होगा कि 26 जनवरी को दिल्ली में अलग-अलग राज्यों की झांकी निकलती है। बस यह वही वाली झांकी है, मतलब टैबलो है, T A B L E A U. इसे याद कैसे करेंगे बताता हूँ, थोड़ा सब्र कीजिए, मैं कहीं भागा नहीं ज़रा। आप एक बार अपनी आंखें बंद कर लीजिए, कर ली। अब सोचिए कि 26 जनवरी को दिल्ली में झांकी निकल रही है और आप उसके साथ गाड़ी पर बैठे तबला बजा रहे हैं। तबला से टैबलो को जोड़िए। क्यों, है ना बहुत आसान। अब आंखें खोल लीजिए, हो गया याद। हमारा दूसरा शब्द है कंटिंजेंट। कंटिंजेंट, इसकी स्पेलिंग है C O N T I N G E N T, contingent. फिर बताता हूँ, C O N T I N G E N T, contingent. इसका अर्थ होता है फौज की टुकड़ी या दस्ता। फौज, फौज की टुकड़ी या दस्ता। साथियों, यह शब्द 26 जनवरी की परेड के अलावा उस समय भी अखबारों में आता है जब हमारे फौजी भाई बहनों की टुकड़ी देश की सरहदों की सुरक्षा के लिए जाती है। इसे याद कैसे करेंगे? बहुत ही आसान है। आप आंखें बंद कर लीजिए। अब सोचिए कि आप फौजी कोट पहनकर जेंटलमैन बन गए हैं और फौज की टुकड़ी के साथ परेड कर रहे हैं। सी ओ एन टी को कोट से जोड़िए और जी ई एन टी को जेंटलमैन से जोड़िए। है ना बहुत आसान? अब आंखें खोल लीजिए। साथियों, यहाँ मैं हमारे देश के उन सभी फौजी भाइयों बहनों को सैल्यूट करना चाहूँगा जिनके साहस और बलिदान के कारण हम सुरक्षित हैं और यह वीडियो देख रहे हैं। अब बढ़ते हैं तीसरे शब्द की ओर। यह है अबैक। अबैक, इसकी स्पेलिंग है A B A C K, aback. फिर बताता हूँ, A B A C K, aback. इसका अर्थ होता है पीछे या पीछे की ओर। साथियों, मैं समझता हूं कि अबैक का अर्थ याद करने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि यह एक जाना पहचाना शब्द है। आप चाहें तो इसके लिए भी मन में कोई कल्पना कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। एक बार फिर हम तीनों शब्दों को दोहरा लेते हैं। टैबलो यानी झांकी, जहां आप तबला बजा रहे हैं। कंटिंजेंट यानी फौज की टुकड़ी या दस्ता, जहां आप कोट पहनकर जेंटलमैन की तरह परेड कर रहे हैं। और तीसरा है अबैक यानी पीछे की ओर या पीछे। तो दीजिए मुझे इजाज़त, फिर मिलेंगे। और हाँ, अंग्रेज़ी के शब्दों का मेरा उच्चारण वैसा नहीं है जैसा कि ब्रिटेन या अमेरिका वालों का उच्चारण है। अब भाई हम अंग्रेजी के कोई फूफा तो लगते नहीं, जैसा आता है वैसा बोल देते हैं। ठीक है, अपना बहुत ख्याल रखिए। चलता हूँ, बहुत धन्यवाद।